बॉलीवुड के दिग्गज एक्टर अजय देवगन और एक्ट्रेस काजोल की बेटी न्यासा देवगन के इंडस्ट्री में डेब्यू को लेकर फैंस पिछले काफ़ी वक्त से सवाल पूछते रहे हैं। हालांकि न्यासा आए दिन सोशल मीडिया पर अपने कलर कॉम्प्लेक्शन को लेकर ट्रोल भी हो जाती हैं। हाल ही में काजोल और उनकी बेटी न्यासा को सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जा रहा है। दोनों की फिटनेस को लेकर लोग कई तरह की बातें कर रहे हैं। आपको बता दें, हाल ही में काजोल को पिलाटे क्लास के बाहर स्पॉट किया गया है। सोशल मीडिया Instagram के एक पेपराजी ने काजोल की वीडियो शेयर की है। दरअसल काजोल इस वीडियो में पेपराजी को पोज देती नजर आ रही हैं। अब सोशल मीडिया पर उनकी ये वीडियो वायरल होने के बाद यूजर्स ने उन्हें फैट शेमिंग का शिकार बना दिया है। फिटनेस को लेकर दोनों को ट्रोल किया जा रहा है। तो इस वीडियो में एक यूज़र ने कमेंट सेक्शन में लिखा है, ये बियर कहाँ से आ गया है? तो दूसरे यूज़र ने लिखा, ये लोग मूवी में इतने अच्छे फिट दिखाई देते हैं और रियल लाइफ में ऐसे। इसके साथ एक और शख्स ने कमेंट कर लिखा है, क्या है काजोल, वज़न क्यों बढ़ता जा रहा है तुम्हारा? इस तरह के कमेंट कर काजोल को ट्रोल किया जा रहा है। इसके साथ इसी दिन काजोल की बेटी न्यासा देवगन को भी सोशल मीडिया यूजर्स ने ट्रोल कर दिया है। बता दें, काजोल को जहां उनकी फिजिक के लिए ट्रोल किया गया, तो वहीं न्यासा को हमेशा की तरह उनके कलर कॉम्प्लेक्शन और फिजिक के लिए ट्रोल किया गया है। न्यासा की इस वीडियो पर भी लोग कमेंट कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा है, मुंह में विमल है इसलिए मास्क पहन रखा है क्या? दूसरे शख्स ने लिखा, कलर कॉम्प्लेक्शन पर बहुत खर्च कर दिया है इसने। इस तरह के कमेंट कर न्यासा देवगन को भी ट्रोलिंग का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही बता दें, अजय देवगन और काजोल अब अपना फोकस धीरे-धीरे पर्दे के पीछे काम करने पर शिफ्ट कर रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ अजय और काजोल की बेटी न्यासा के बॉलीवुड डेब्यू को लेकर फैंस भी काफ़ी उत्साहित है। हालांकि आए दिन उन्हें ट्रोल भी किया जा रहा है, लेकिन अब ऐसे में ये देखना होगा कि उनकी पहली बॉलीवुड डेब्यू को लेकर लोग कैसा रिस्पॉन्स देते हैं।